तो 22 जनवरी को अयोध्या में स्थापित राम मंदिर इतिहास रचने वाला है और ठीक इसी दिन जमशेदपुर भी इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करवाने वाला है। दरअसल जमशेदपुर के रहने वाले vivek mishra नाम के एक कलाकार रंगोली के माध्यम से राम भगवान की तस्वीर बनाने में जुटे हुए हैं, जो कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के दिन ही पूरी होगी। इसका जायजा लिया है सहयोगी इंद्रजीत सिंह ने।
नया साल 2024 का 22 जनवरी भारत में इतिहास रचने वाला है। अयोध्या में बनने वाले राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा का इंतजार पूरे भारत वर्ष के लोगों को है। वैसा ही एक इतिहास जमशेदपुर में रचा जाने वाला है, वो भी 22 जनवरी को ही। राम भगवान का एक बड़ी तस्वीर जमशेदपुर में बनाई जा रही है, जिस तस्वीर को आप देख करके आश्चर्यचकित हो जाएंगे। शायद आपको ये भी नहीं मालूम होगा कि ये जो तस्वीर बन रही है वर्ल्ड रिकॉर्ड बनने वाली है, कारण कि 14,000 फीट पिछला अब तक का वर्ल्ड रिकॉर्ड एक का एक तस्वीर बन चुका है और यह 18,000 वर्ग फीट में ये बनाया जा रहा है। पहले आपको हम एक तस्वीर दिखा देते हैं कि किस तरह से राम भगवान की इस तस्वीर को एक कलाकार बना रहा है, वो भी 18,000 स्क्वायर फीट में। आप देखिए इस तस्वीर को, किस तरह से इस तस्वीर को बनाई जा रही है। राम भगवान की वो तस्वीर जिसे आप देखने के लिए 22 तारीख का इंतज़ार कर रहे हैं। राम भगवान का वो तस्वीर जिस, जिसको, जिसको आप रात दिन अपने सपनों में देख रहे हैं कि किस तरह से राम भगवान होंगे, कैसे अयोध्या नगरी में राम भगवान का प्राण प्रतिष्ठा होगा, कितने लोग पहुंचने वाले हैं, मोदी जी का और क्या-क्या कार्यक्रम होने वाला है, देश भर से लोग वहां पहुंचने वाले हैं। वहीं जमशेदपुर में एक कलाकार है विवेक, जो अपनी कला के दम पे एक बड़ी तस्वीर का निर्माण जमशेदपुर में कर रहे हैं, जो 18,000 स्क्वायर फीट में होगा और ये तस्वीर जो होगा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाएगा, वो भी 22 तारीख को इसे वो कंप्लीट करेंगे। भगवान के आप नयन को देख लीजिए, किस तरह से इस नयन के दर्शन के लिए यहाँ लोग भी खड़े हैं, मगर पहले भगवान की इस तस्वीर को देख लीजिए कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम किस तरह से धरातल पे उतारे जा रहे हैं। हालांकि 22 तारीख को इनका प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में होना है। वहीं कलाकार की इस कलाकारी को देख लीजिए, आपको हम कलाकार से बात भी करवा देंगे कि उनकी मंशा क्या है, मगर ये किस बारीकी के साथ, किस जो सामग्री है, कौन सी सामग्री से इसका निर्माण कर रहे हैं। हालांकि इसमें पेंट लग रहा है कि ये क्या है इन्हें ही मालूम है, चूँकि ये कलाकार है, ये भली भांति जानते हैं कि किन सब चीज़ों से इतना बड़ा तस्वीर बनाया जाएगा। हम इनसे जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर क्या है ये सामान और कैसे सोचे कि इतना बड़ा तस्वीर और वर्ल्ड रिकॉर्ड का जो सपना है वो कैसे पूरा होगा। इसे डालिए, क्या है ये तस्वीर और कैसे सोचे?
ये श्री राम जी का टोटल 18,000 स्क्वायर फीट में तस्वीर बना रहे हैं, जो 2300 किलो रंगोली का, सिर्फ इसमें रंगोली का इस्तेमाल करके बनाया जा रहा।
और इसको पाँच तारीख से स्टार्ट किया बनाना और आपका ये बीस तारीख को ये बन के कंप्लीट होगा और बाईस तारीख को इसका उद्घाटन किया जाएगा।
क्यों 22 तारीख को ही?
बाईस तारीख को जैसा कि आप पूरा देश जान रहा है कि अयोध्या में श्री राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है, बस उसी को हम लोग भी, हम जमशेदपुर वासी यहाँ पास उस उत्सव को मनाएंगे।
ये वर्ल्ड रिकॉर्ड कैसे बनेगा? अब तक का रिकॉर्ड क्या है और वर्ल्ड रिकॉर्ड की ओर आप जाने वाले हैं तो वर्ल्ड रिकॉर्ड ये कैसे बनने वाला है?
ये इंडिविजुअल मेरा ये अट्ठारह हज़ार स्क्वायर फीट में ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है और इससे पहले चौदह हज़ार का वर्ल्ड रिकॉर्ड है जिसमें टीम के साथ बनाया गया था, पर ये मेरा इंडिविजुअल है, मैं अकेले ही बना रहा हूँ और इसमें टोटल पंद्रह दिन का समय लग रहा।
क्या क्या लगा है? चूँकि कैमरा वैमरा दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे।
हाँ, इसमें टोटल चार सीसीटीवी कैमरा लगे हैं जो मतलब एक एविडेंस के तौर पे हमको भेजना है वर्ल्ड रिकॉर्ड में, जो मेल किया जाएगा और ये एविडेंस देखा जाएगा कि मैं इंडिविजुअल ही बनाया हूँ पूरा पच्चीस मतलब पंद्रह दिन, वो सब देखा जाएगा। फिर वहाँ से इससे इतनी बड़ी तस्वीर नहीं बनाया।
पहले भी बना चुके हैं इतनी बड़ी तस्वीर
इससे पहले मैंने दिवाली में तीन हज़ार स्क्वायर फीट में श्री राम जी का ही बनाया था।
तो राम जी से इतना प्रेम क्यों है?
अब श्री राम जी का मतलब एक श्रद्धा बना हुआ है हमेशा से और उन्हीं के साथ मतलब जो भी मैंने अभी तक दो तीन तस्वीरें श्री राम जी की कंटिन्यू बना रहा हूँ।
अच्छा, अयोध्या में जो 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा होना है और वो उसको कैसे देख रहे हैं और राम भगवान की अपनी इस तस्वीर को आप कैसे देख रहे हैं? क्या लग रहा है कि भारत जो इतिहास रचने जा रहा है 22 तारीख को, आप भी एक इतिहास रचेंगे?
देखिए, हम अपनी तरफ से जो भी बाईस तारीख को मेरे से जो हो सकता है, मेरे में जो प्रतिभा है, मैं अपने प्रतिभा को बस उभार के मैं अपना जो भी उत्साह है वो दिखाना चाहता हूँ लोगों को।
लग रहा है कि वर्ल्ड रिकॉर्ड बनेगा?
बिल्कुल, ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनेगा।
तो ये विवेक है, एक कलाकार है जो वर्ल्ड रिकॉर्ड की ओर धीरे धीरे बढ़ रहा है। प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को अयोध्या में होना है और उसी दिन इनका ये वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनेगा। ये वर्ल्ड रिकॉर्ड राम भगवान के 18,000 स्क्वायर फीट में एक तस्वीर बना के बनाएंगे। हालांकि इस कैंपस का आपको हम दिखा देते हैं कि राम भगवान के चारों तरफ जो भव्य मंदिर का निर्माण हुआ है वो दिखेगा, हनुमान जी की तस्वीरें दिखेंगी और कई तरह की तस्वीर यहाँ पे दिखेगी। ये बिरला मंदिर है, इस अपने मंदिर को भी देख लीजिए कि किस तरह से इस मंदिर का निर्माण केबल कंपनी यानी इंडियन केबल कंपनी जो बिरला की थी और उसके द्वारा ये अर्धनिर्मित मंदिर है और इस मंदिर के कैंपस में ये इस तस्वीर का निर्माण कराया जा रहा है। इस तस्वीर में तमाम तरह की रंगोलियां का इस्तेमाल की जा रही है। राम भगवान के साथ साथ अन्य जो तस्वीर है वो यहाँ बनेंगे और ये इनके पीछे जो है एक बड़ा मंदिर का दृश्य दिखाई पड़ेगा। इनके जस्ट बगल में माता सीता और हनुमान जी की तस्वीर भी आपको देखेंगे। यहाँ जो स्थानीय लोग हैं वो भी यहाँ पे खड़े हुए हैं, चूँकि पिछले किस कुछ दिनों से ये बन रहा है और 22 तारीख को इसको संपन्न होना है।
इन्होंने दिवाली के समय में इसी तरह की रंगोली तीन हज़ार स्क्वायर फीट का बनाया था बिष्टुपुर श्री राम मंदिर में। मुझे बुलाया था उद्घाटन करने, मैंने देखा, अच्छा लगा, इस तरह के कलाकार यहाँ हैं। ये बैंक में काम भी करते हैं और मुझे लगता है कि बैंक के काम से या तो इन्होंने छुट्टी लिया होगा या इनका पैसा कट रहा होगा, फिर भी मनोयोग से कर रहे हैं। और इनका ये कहना था कि हम चाहते हैं कि अभी तक जितना बड़ा क्षेत्र में रंगोली बना है, उससे ज़्यादा मैं बनाऊं। इंदौर की कोई महिला हैं, उन्होंने चौदह स्क्वायर फीट का रंगोली तैयार किया है। ये अठारह हज़ार स्क्वायर फीट में कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से एक वर्ल्ड रिकॉर्ड हो जाएगा। और इनकी सारी गतिविधियाँ सीसीटीवी कैमरे में कैद हो रही हैं कि ये काम कर रहे हैं, आप नहीं कर रहे हैं। हम लोग इनको सुविधाएं मुहैया कराया, जगह दे दिया है और जो इनकी कठिनाइयाँ उनको हम लोग दूर करते हैं और बड़ी मनोयोग से लगे हुए हैं। ऐसे प्रतिभावान कलाकार हैं तो इनको प्रोत्साहन सबको देना चाहिए। जिस बैंक में ये काम कर रहे हैं उस बैंक को भी देना चाहिए। इनके कारण से उस बैंक की भी पर्याप्त पब्लिसिटी होगी। और मुझे लगता है कि जितनी रुचि से आसपास के मोहल्ले को लोग आकर देख रहे हैं और आप लोगों के माध्यम से खबरें फैल रही हैं, तो लोग यही समझ रहे हैं कि आज ये स्थिति है तो 22 जनवरी को जिस भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा फिर से साढ़े पाँच सौ साल पहले अपने ही अवतरण स्थल पर होगी, तो उस समय तक ये दिव्य खड़ा हो जाएगी प्रतिमा रंगोली। और इस रंगोली को आप देखेंगे उस समय तो संपूर्ण चित्र दिखाई पड़ेगा। और मुझे लगता है कि देश भर में हर जगह कुछ ना कुछ कार्यक्रम 22 जनवरी को होने वाले हैं, हो रहे हैं। तो हम लोगों के यहाँ यही एक विशेष कार्यक्रम है, उस दिन हम लोग यहाँ करेंगे। तो हम लोग चाहेंगे कि लक्ष्मी नारायण मंदिर आ, के बनने में तेज़ी आए इससे भगवान राम के काम से। यही हम लोगों का इतना ही कहना है।
आपको हम कुछ लोगों से बात करने का प्रयास किए जाते हैं कि राम भगवान की इस भव्य जो मंदिर निर्माण हो रहा है, जो प्राण प्रतिष्ठा कराया जा रहा है 22 तारीख को, उसको कैसे देखते हैं आप? आप कितने उत्सुक हैं इस तस्वीर को देख करके और 22 तारीख को होने वाले अयोध्या में राम मंदिर को देखकर?
हम लोग बहुत खुश हैं यहाँ से भी और यहाँ अच्छा लग रहा है। हम लोग बहुत खुश हैं यहाँ।
इस तस्वीर को देख के क्या लगा?
बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है और हम लोग खुश।
बहुत अच्छा है। राम भगवान को कितना मानती हैं आप?
बहुत काफ़ी मानते हैं।
कैसे?
बहुत दिल से हम मानते हैं, बहुत दिल से हम उनको जानते हैं।
राम भगवान से आप क्या मांगेंगे जीवन में?
हैं शिक्षा का विकास हो, सुखी शांति हो।
जीवन में क्या मांगेंगे राम भगवान?
जो यहाँ के वासी लोग यहाँ पर काम किए हैं, जो अभी बैठे हुए हैं, किसी तरह का मतलब कि नौकरी न चाकरी न कोई व्यवस्था, बाल बच्चा यहाँ वहाँ अपने भटक रहा है, किसी तरह से जीवन प्रवस्ती कर रहा है, तो उसका संविधान हो। इसलिए हम लोग खुश हैं कि हम लोग काम किए बैठ गए तो आगे चल के बाल बच्चा का मंदिर से खुशहाली हो। कोई फंक्शन होते हैं दस आदमी बैठे, हम लोग सीनियर सिटीजन के आदमी आकर के इधर उधर न भटक करके प्रदूषण से बचे।
तो राम भगवान से कई तरह की बातें हैं वो कहना चाहते हैं। कई कई लोग इन्हें दिल से राम भगवान को मानते हैं, मगर रामायण में राम भगवान का जो भी चरित्र रहा है, बाल पालन से लेकर के और रावण के वध तक जो भी रहा है, उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ज्ञान छुपा हुआ है और उसी ज्ञान को लोग समझते हैं, जानते हैं और उनके आधार, उनके मूल्यों पर चलने का एक भरोसा दिलाते हैं, एक संकल्प लेते हैं और उसी के आधार पर लोग चलते भी हैं। आप क्या जानते हैं कि राम भगवान का जो जन्म त्रेता युग में हुआ था, उसमें कौन सा ऐसा पार्ट था, कौन सा ऐसा काल था जो लोगों को ज़्यादा अच्छा लगा था? आपको क्या अच्छा लगा था?
हमको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा जब वो किसी कारणवश वनवास चले गए तो वो बड़ा दुख दिए मतलब बहुत आदमी को आत्मा में बहुत कष्ट था। इस तरह का राम भगवान को कष्ट मतलब माता कैकेयी के द्वारा मिला, लेकिन राजा रहते हुए भी वो उनके माँ को अपनी इतना इज़्ज़त किए जो अपने आप को चौदह साल के लिए वनवास के लिए मान गए। इससे।
राम भगवान को आप कैसे देखते हैं?
बहुत बढ़िया से देखते हैं बहुत खुश हैं।
मंदिर जो बन रहा है उसको कैसे देखते
बहुत बहुत बढ़िया से खुश हैं बहुत चाह रहे हैं कि और बहुत बहुत भीतर से भी खुश है।
हैं? अयोध्या में 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा है
हम चाह रहे हैं कि बहुत बढ़िया बने अच्छा से अच्छा लगे।
और ये जो तस्वीर लड़का बना रहा है,
ये ये तो बन रहा है तो बहुत बढ़िया। सुबह से हम आते हैं दो घंटा चार घंटा बैठते हैं भाई से बात भी करते हैं।
तो लोगों को 22 तारीख का इंतज़ार भी है और इस तस्वीर का कंप्लीट होने का भी इंतज़ार है। वो ये भी नज़रें टिकाए हुए हैं कि ये जो कलाकार है विवेक, ये किस तरह से किस बारीकियों के साथ राम भगवान की इस बड़ी तस्वीर को बना रहा है जो वर्ल्ड रिकॉर्ड के रास्ते धीरे धीरे आगे बढ़ता जा रहा है। कुछ युवा है, उनसे बात करने का प्रयास करते हैं। भैया एक मिनट, हम लोग जय श्री राम के नारे लगाते हैं, खासकर बीजेपी वाले लोग या आम लोग भी जय श्री राम बोलते हैं। आप क्या बोलते हैं, आप क्या सोचते हैं, आप क्या समझते हैं, इस कलाकार को कैसे देखते हैं, राम भगवान की उस प्राण प्रतिष्ठा को कैसे देखते हैं?
देखिए, जय श्री राम का नारा लगाना बड़ा बड़ा बात नहीं है। अपनी भावनाओं को एक सच्चे दिल से प्रकट करना बड़ा बात है। इसीलिए हम युवा यही देखते हैं कि अगर विवेक भाई यहाँ पे इतना मेहनत करके अपना भावना प्रकट करके श्री राम जी का यहाँ पे तस्वीर छवि को प्रतीक के रूप में यहाँ पे उपस्थित कर रहे हैं। तो इसमें हम लोग ये सोच के यहाँ पे हैं कि जितना हो सके अपने तरफ से विवेक भाई का साथ देना, योगदान देना है मंदिर के लिए कि जितना हो सके अपना धर्म आगे बढ़े और इससे हमारे राम मंदिर का बाईस तारीख को उद्घाटन और उसमें भी हम लोग जितना बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाह रहे हैं।
आप भी युवा हैं, आप क्या, आपको क्या लगता है कि एक इतिहास 22 तारीख को देश में दोहराया जाएगा अयोध्या में, दूसरा इतिहास जमशेदपुर में ये विवेक दोहराने वाला है, क्या लग रहा है?
ज़रूर इतिहास तो दोहराई जा रही है और जो अयोध्या में जो इतिहास हो रहा है वो पूरे वर्ल्ड में, पूरे विश्व में एक देखने का लायक होगा। और जो हमारे जो इस लक्ष्मी नारायण बिरला मंदिर में जो रंगोली बना रही है हमारे विवेक जी के द्वारा, ये अब वर्ल्ड रिकॉर्ड बनेगा और जिसमें हम लोग पूरा सहयोग कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे।
तो ये युवा है जो बताते हैं कि विवेक जी के द्वारा जो बनाया जा रहा है वो वर्ल्ड रिकॉर्ड बनेगा और जो राम भगवान का प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को अयोध्या में होने वाला है वो भी इतिहास रचने वाला है। तो वर्ल्ड स्तर पे इस उत्सव को मनाने के लिए हालांकि बीजेपी पूरी जुटी हुई है, तमाम क्षेत्रों में एक माहौल बना बना दिया गया है कि इसी तरह से राम भगवान के 22 तारीख के जो उद्घाटन होना है उसको एक उत्सव की तरह मनाया जाए। वहीं जमशेदपुर के लोगों में भी काफ़ी उत्साह है, जहां इस कलाकार को देखने के बाद जमशेदपुर के लोग और उत्साहित हो गए हैं, जिनका साफ तौर पे कहना है कि जैसे ही राम भगवान का प्राण प्रतिष्ठा 22 तारीख को अयोध्या में होगा, उसी दिन ठीक विवेक जी के द्वारा बनाए गए इस बड़ी 18,000 स्क्वायर फीट में राम भगवान के तस्वीर का भी यहाँ पे विमोचन होगा और उद्घाटन होगा। लोग की संख्या बड़ी भीड़ होगी और वहीं एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी होगा। तो पहला इतिहास अयोध्या से होगा भारत में और दूसरा इतिहास जमशेदपुर में इस विवेक कलाकार के द्वारा राम भगवान के बड़ी तस्वीर के साथ होगा। अब देखने वाली बात ये होगी कि जिस तरह से भाजपा और मोदी जी आह्वान कर चुके हैं कि देश भर में हर घर में दीपक जलाना है और पूरे देश को 22 तारीख के दिन को उत्सव के रूप में मनाना है। देखने वाली बात होगी कि उत्सव का दीप जो है कितना जलता है पूरे देश भर में। अपने सहयोगी नवीन प्रधान के साथ इंद्रजीत सिंह, Samachar Plus, जमशेदपुर।